मिडेलिस्ट की जंग लगातार खतरनाक होती जा रही है अब तक परदे की पीछे से इसराइल पर हमला करने वाला इरान अब खुलकर वार पलट वार कर रहा है पिछले 6 मेने में इरान इसराइल पर दो बार हमला कर चुका है एक अक्टूबर को हुए इरानी हमलों का इस्राइल ने भी बद्रापूरा कर दिया है इस्राइल ने पचीज दिन बाद इरान को उसी की भाशा में जवाब दे कर अपना इंतिकाम लिया इस्राइल इस्राइल ने दावा किया कि इरान में सैने ठीकानों पर सटीक हमले हुए इस्राइल ने अमेरिका को बताया कि उसने इरान के मिलिटरी ठीकानों, पावर प्लांट और ओयल रिफारिनरी पर हवाई हमला किया ऐसा नहीं है कि इरान को इसराइल के संभावित हमलों का अंदेशा नहीं था इरान भी इसराइल के जवाबी हमले को लेकर पूरी तरह से तयार था ऐसा दवाई कि इरान को उसके सहयोगी देश रूस ने भी बड़ा अलर्ट दिया था रूस ने इसराइल के हवाई हमलों से पहले ही इरान को चितामनी दी थी बताया जाता है कि खूफिया जनकारी इसराइल के इरानी सैनेटी कानों पर हमलों की घोशना से कुछ घंटे पहले दी गई थी स्काइ न्यूज अरेविया की रिपोर्ट के मताबिक एक अक्टूबर को इरान के हमले के जवाब में इसराइल के दूसरे दौर के हमले से कुछ घंटे पहले रूस ने तहरान को खूफिया जनकारीम होया कराई थी बावजद इसके इरान को नुकसान हुआ इरान ने पुष्टि किया कि इसराइल ने राजधानी तहरान के साथ सत अन इलाकों में भी मिलिटरी साइट्स को निसाना बनाया इरान ने कहा कि जो धमाके सुनाए दिये भी इसराइली हमले को रोकने वाली एर डिफेंस सिस्टम के सक्री होने के कारण थे इरान ने कहा कि उन्हें इसराइली हमलों से ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ इरान ने पुछ्टी की है कि इसराइली हवाई हमले में उसकी एर डिफेंस फोर्स के चार सैनिक मारे गए हैं रिपोर्ट के मुताविक मरने वाले सभी लोग इरानी एयर डिफेंस से जुड़े थे हाला कि इरान ने उनकी तैनाती की जगह नहीं बताई है वही इसराइल ने अपने हमलों के बाद इरान से हिसाब बराबर होने की बात की साथी इसराइल ने चितामनी दीकी अगर तहरान ने हमलों का जवाब दिया तो उसे भारी कीमत चुकानी पड़ेगी साथी अमेरिका और विटेन दोनों ने ही इरान से संगर्स को और बढ़ाने से बचने का अग्रह किया वही इसराइल के इरान पर हमलों को लेकर रूस ने भी कड़ी प्रितिकरिया दी है रूस ने अंदेशा जताया है कि ताजा हमले मिडेलिस्ट के तनाव को बढ़ा सकते हैं साथी इसराइल और इरान का संगर्स काफी बढ़ सकता है इस दोरान रूसी विदेश मंतराले के प्रवक्ता मारिया जखारोवा ने कहा कि इराके में चल रही विस्पोटक विद्धी चिंता जनक है हम सभी संबद्धित पक्षों से सयम बरतने, हिंसा को रोकने और इस्तिती को विनाश कारी हालात में बदलने से रोकने का आहवान करते हैं इरान को जवाबी का रवाई के लिए उकसाना बंद करना और और नियांतर विद्धी के चक्र से मुक्त होना आवर्शक है इरान पर हुए इसराइली हमले पर इरानी न्यूज एजनसी तस्नीम ने कहा कि इरान इसराइल के किसी भी हमले का जवाब देने के लिए तयार है मामूली बताया और IDF पर हमले को लेकर बढ़ा चढ़ा कर दावे करने का आरोप लगाया बताया चुआ और छिahaha कर आरोप लेकर बताया और खुआरा धर के ज만 वेकर बयूद कि भी बताया और jus एहे लोगा लेकरा हमले का ख्या प्रा सकर सेकानि को लेकर पर में से हिएावी कर दोस्ते को लेग् dijeकर शार्व कि बताया हैं में वेकर रoup। झाल झाल